माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे साल 2022 में लगने वाले दूसरे चंद्र ग्रहण के बारे में कि यह चंद्रग्रहण किस समय और कहां-कहां दिखाई देगा तथा यह चंद्रग्रहण भारत में दिखाई देगा कि नहीं और इस चंद्रग्रहण का सूतक मान्य होगा कि नहीं। दोस्तों, तो इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों को साल 2022 का लगने वाला दूसरा ग्रहण से जुड़ी संपूर्ण जानकारी देंगे। आप अंत तक इस वीडियो में बने रहेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहण को अशुभ माना जाता है। यह एक खगोलीय घटना है जो पूर्णिमा एवं अमावस्या तिथि को घटित होता है। जब जब ग्रहण लगता है तो प्रकृति और मानव जीवन में कई बदलाव देखने को मिलते हैं, कुछ के लिए अच्छा तो कुछ के लिए बुरा। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखें तो ग्रहण एक आकाशीय घटना है। चंद्रग्रहण तब लगता है जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के मध्य आ जाता है। दोस्तों, आपको बता दें कि 8 नवंबर 2022 कार्तिक पूर्णिमा के दिन मंगलवार रहेगा और इस दिन चंद्रग्रहण लगेगा। चंद्रग्रहण लगने का सही समय दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से लेकर संध्या समय में सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। यह चंद्रग्रहण भारत में कुछ जगहों पर देखा जा सकेगा, इसलिए भारत में इस ग्रहण का धार्मिक प्रभाव और सूतक मान्य होगा। इसके अलावा यह चंद्रग्रहण उत्तर पूर्वी यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, अधिकांश दक्षिण अमेरिका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक, हिंद महासागर, आर्कटिक और अंटार्कटिका में दिखाई देगा। बात करें चंद्रग्रहण के दौरान सावधानियां क्या बरतनी होंगी, तो चूंकि यह चंद्रग्रहण भारत में दिखाई देगा इसलिए सूतक और ग्रहण के सारे नियम मान्य होंगे। खासकर गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी बरतनी होगी। इस समय उनको नुकीली चीज़ों के इस्तेमाल से बचना होगा, बाहर निकलना वर्जित होगा। खाने पीने की चीज़ों में ग्रहण शुरू होने से पहले तुलसी का पत्ता डाल लेना होगा। ग्रहण समाप्त होने पर स्नान अवश्य करना होगा। सूतक लगते ही मूर्ति स्पर्श वर्जित हो जाता है। आपको बता दें, चंद्र ग्रहण के दौरान सूतक काल चंद्र ग्रहण शुरू होने से 9 घंटे पहले लग जाता है, जो कि चंद्र ग्रहण के साथ ही समाप्त होता है। ग्रहण के समय नाखून ना काटे, बाल ना बनाए, ना काटे, स्त्री प्रसंग से बचे।
बच्चे, बूढ़े एवं गर्भवती महिला को खाने एवं पीने में दोष नहीं लगता है। ग्रहण समाप्ति पर आप स्नान अवश्य करें, सामर्थ्य के अनुसार दान अवश्य करें। तो दोस्तों, ये मैंने साल 2022 के लगने वाले दूसरे चंद्र ग्रहण से जुड़ी हम संपूर्ण जानकारी आज दिए हैं। इसके बावजूद अगर आपके मन में कोई सवाल है इस ग्रहण को लेके तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगी। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.